नमस्कार आप सभी दर्शकों का हमारी यूट्यूब चैनल पर हारदिक स्वागत है दोस्तों वर्तमान समय में जिस प्रकार की घटनाए घटित हो रही है उन घटनाओं को लेकर के अब पुराने भविश्यवाणियों को खंदाल करके देखा जा रहा है क्योंकि आज से कई हजार साल पहले और कई एक सौ साल पहले एक से बढ़कर एक भविश्यवक्ता हुए जिन्होंने अपनी भविश्यवाणी से पूरी दुनिया को हैरान करके रख दिया साल 2022 में जिस प्रकार से प्रकृती ने हमें विनाश का रूप दिखाया था कोरोना वाइरस के रूप में उसे कौन भूल सकता है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इसके बारे में पहले से ही भविश्यवाणी कर दी गई थी जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं जाने माने भविश्यवक्ता बुलगारिया के फकीर बाबा वेंगा जिनकी भविश्यवाणिया पूरी दुनिया भर में चर्चा का विशय बनी रहती है आपको बता दें उन्होंने ही कोरोना वाइरस जैसी घातक बीमारी के बारे में पहले से ही भविश्यवाणी की थी उन्होंने साल 2023 को लेकर के भी कुछ भविश्यवाणिया की है जिसे जान करके आपको थोड़ा सा डर लग सकता है क्योंकि दोस्तों जिस प्रकार की भविश्यवाणी उन्होंने की है उसको देखते हुए दुनिया का अंत निकट है साल 2023 में कौन-कौन सी बड़ी घटनाए घटित होने वाली है दुनिया के कौन-कौन से क्षेत्रों में किस प्रकार के बड़े-बड़े परिवर्तन हो सकते हैं इसके बारे में पहले से ही बाबा बेगा की भविश्यवाणी कर दी है जिसके बारे में आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं इसलिए दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवर्ष्य कर लीजिए जिससे आपको समयस्मय पर इसी तरह की भविश्यवाणी से संबंधित वीडियो प्राप्त होती रहे तो चलिए फिर जानते हैं बाबा ने साल 2023 को लेकर के कौन-कौन सी बड़ी भविश्यवाणी की है आपकी जानकारी के लिए बता दें बाबा एक गाने अभी के लिए ही नहीं बलकि साल 5089 तक की भविश्यवाणी कर दी है उन्होंने सोवियत संध के विग्टन अमेरिका में आतन की संगठन अलकाइदा के नव 11 हमले समेट कई ऐसे तमाम तरहे की भविश्यवाणी की थी जो सच साबित हुई है अपनी मौत से पहले ही बाबा वेंगा ने दुनिया खत्म होने से लेकर के युद्ध और आपदा को लेकर के एक से बढ़कर एक भविश्यवाणी की है तो ऐसे में साल 2023 को लेकर के भी उनकी भविश्यवाणिया मौजूद है जिसे खंगाल कर देखने से पता चल रहा है कि साल 2023 भी विनाश का समय रहेगा पूरी दुनिया के लिए बाबा वेंगा की भविश्यवाणी को लेकर के लोगों के बीच में डर का माहौल बना हुआ है क्योंकि उन्होंने ऐसी भविश्यवाणी है की है अंतरिक्ष में बदल जाएगी धर्ती की कक्षा बाबा वेंगा की भविश्यवाणी के मताबिक देखा जाए तो साल 2023 में धर्ती अपनी कक्षा बदल जाएगी आप सोच सकते हैं कि अंतरिक्षा में होने वाली इस घटना के बारे में उन्होंने पहले से ही अंदाजा लगा करके भविश्यवाणी कर दिया था और उन्होंने यह भी दावा किया है कि साल 2028 तक अंतरिक्ष यात्री शुक्र ग्रह तक पहुँच जाएंगे इसके अलावा बाबा वेंगा ने भविश्यवाणी की थी कि एक वक्त ऐसा भी आएगा जब धर्ती पर रात नहीं होगी ये वक्त साल 2100 में आएगा बाबा वेंगा का मानना था कि प्रित्वी को उस दोर में कृत्रिन धूप से रोशन करना पड़ेगा दुनिया खत्म होने वाली भविश्यवाणी बाबा वेंगा ने दुनिया के खत्म होने की भविश्यवाणी भी की हुई है ऐसा दावा किया गया है कि साल 5089 तक दुनिया खत्म हो जाएगी, उनकी भविश्यवानिया भी इसी साल तक के लिए है। ऐसे में इस भविश्यवानी को लेकर दुनिया सबसे ज्यादा हैरान है। एक सौ साल होगी इनसान की उम्र। हालांकि बाबा वेंगा की भविश्यवानी के मुताबिक दुनिया खत्म होने से पहले साल 2046 तक इनसान की उमर बढ़ जाएगी, इनसान एक सौ की उमर तक जीवित रहेगा। इसके पीछे बड़ा कारण अंग प्रत्यारोपन होगा। इस साल 2023 को लेकर के जो भविश्यवानी बाबा वेंगा ने की है, उसके मुताबिक साल 2023 में एक बहुत ही बड़ा विनाश दुनिया को देखने को मिल सकता है, जो प्राकृतिक आपदा के रूप में होगा। दुनिया के कई देशों में भुखमरी देखने को मिलेगी, दुनिय इसे और तमाम तरहे की भविश्यवानी बाबा वेंगा ने की है पूरी दुनिया के लिए। तो दोस्तों इसके बारे में आपका क्या विचार है? कमेंट करके आप अवश्य अपना विचार बताए, फिर मिलते हैं कि नया और ताजा एपिसोर में तब तक के लिए नमस्का करताए करताए